हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकॉन को जरूर दबाएं पहले फोन खराब हो गया उसने मैनुफेक्चरिंग डिफॉल्ट आ गया कमपनी की ओर से कोई रिस्पॉन्स ना मिलने पर एड़ोकेट रजनीस ने पीडित उभोकता की ओर से उभोकता फोरम में कमपनी के खिलाफ याचिका दायर की इस मामले के बाद अदालत ने कमपनी को आदेश दिया कि उभोकता को फोन ठीक करके दिया जाए इसके बाद 11 अक्टूबर को कमपनी ने उभोकता को मोबाइल दिया ये ठीक हो गया उस दिन भी उभोकता ने अपने मोबाइल को पानी में डाला तो वो खराब हो गया इस मामले में फिर 17 अक्टूबर को सुनवाई वो भुकता के वकिल शर्मा ने जजज से कहा कि कमपनी का प्रचार जुटा है फोन पानी में डाले जाने से खराब हो रहा है और उसे अब तक कोई राहत नहीं मिली है तब अदालत में मौजूद कमपनी के नुमाइंदों ने कहा कि मोबाइल फोन ठीक कर दिया गया है और पा अपना फोन लेके आते हैं और उन्होंने फिस से हमने उनसे वाटर टेस्ट की मांग की तो उन्होंने जैसी ही पानी में फोन डाला तो विदिन 20 मिनेट्स वो फोन अपने अपने खराब हो गया वो ओन भी नहीं हो उसके बाद और फोन टोटली बंद हो गया तो जजज साब आप जल्दी से जल्दी इसका solution दीजिए या हमारे इसको client को जल्दी से जल्दी free कीजिए क्योंकि हम बार बार इसको परिशान नहीं कर सकते हैं क्योंकि हम mentally torture नहीं देख सकते हैं तो you have to pay for this amount.